हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का Vardaan Series के अगले लेक्चर में। तो आज बेटा हम Chemical Bonding के कुछ वरदान देंगे आपको और आप उन वरदान को ले जाकर एग्जाम में क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपन यहां से। सभी लोगों का welcome है। कहानी बेटा यहां से स्टार्ट होती है कि ये आपके सामने कुछ परसेंटेज लिखे हैं और ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिखे हैं जिससे बहुत सारे क्वेश्चन आते रहते हैं। आप देख लो परसेंटेज वाइज डिवाइड कर रखा है। फजान्स रूल हम देखेंगे, hybridisation, VSEPR theory, dipole moment, MOT और कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस भी हम करेंगे, है ना। इन टॉपिक के अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीज भी होती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा डिटेल में, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं बेटा। नंबर वन है फजान्स रूल। फजान्स रूल क्या होता है? सिंपल सा फंडा है, small cation, small cation rule ये है, small cation bigger anion, small cation bigger anion and high charge, and high charge on cation और एनायन, ऑन कैटायन और एनायन, ठीक। Small cation bigger anion and high charge on cation और anion have greater covalent character. Covalent character ये किसके लिए होता है? आयनिक कंपाउंड में कोवेलेंट कैरेक्टर के लिए। आप जानते हो कोई भी बॉन्ड 100% आयनिक नहीं होता और 100% कोवेलेंट नहीं होता, है ना। तो आयनिक कंपाउंड में कोवेलेंट कैरेक्टर बताने के लिए आपको ये ध्यान रखना है। क्या करना है, अगर अपन इन शॉर्ट लिखें तो इन शॉर्ट में ये लिख देता हूं क्या कि कैटायन क्या होना चाहिए, कैटायन क्या होना चाहिए स्मॉल, और एनायन क्या होना चाहिए लार्ज, और चार्ज क्या होना चाहिए, चाहे कैटायन पर हो चाहे एनायन पर हो, क्या होना चाहिए, चार्ज हाई होना चाहिए, ठीक है। तो ये है बेटा तुम्हारा वरदान नंबर वन, ठीक है। तो ये है अपना क्या, वरदान नंबर वन। तो बस ये ध्यान आपको रखना है, इससे काम हो जाएगा। वरदान नंबर वन आपका यही है। तो अगर आपने ये याद रखा तो समझ लो आयनिक कंपाउंड में कोवेलेंट कैरेक्टर आपका आ गया। कैसे अप्लाई करोगे, क्वेश्चन के साथ बात करते हैं पंकज सर, ठीक है। देखो जरा क्या लिखा है, पढ़े जरा ध्यान से। Among the following the maximum covalent character is shown by the compound. अब आप जरा ध्यान से देखो, यहां पर चार्ज के बारे में अगर बात करें तो चार्ज डोमिनेट करता है। यहां मैं लिख देता हूं, charge dominates over size, charge dominates over साइज मतलब स्मॉल और लार्ज तो बाद में आप कंपेयर कराना, पहले क्या कंपेयर कराना बेटा, चार्ज कंपेयर कराना है। चार्ज ज्यादा, कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा, सीधा सीधा बोल दो। अगर चार्ज सेम हुए तो तुम्हें फिर सोचना पड़ेगा साइज के बारे में कि कैटायन छोटा होना चाहिए, एनायन बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अब हम अप्लाई कर रहे थे, इसमें क्वेश्चन आपने पढ़ लिया, मैक्सिमम कोवेलेंट कैरेक्टर। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे चार्ज कहीं ज्यादा तो नहीं है, चेक करें जरा। FeCl2 की बात करें प्लस टू और यहां पर Cl पे माइनस वन आएगा, लेकिन दो Cl लगे तो ओवरऑल माइनस टू हो जाएगा, मतलब plus two minus two charge है यहाँ, इधर भी plus two minus two overall charge है, यहाँ एल्यूमिनियम पर बेटा प्लस थ्री आ गया, यस, तो आंसर क्या आ जाएगा, चेन्नई। क्यों, Mg पे प्लस टू है, सीधी सी बात है, चार्ज ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा, खत्म कहानी, ठीक है। अगला देखना जरा, सेकंड में क्या कह रहे हैं, among LiCl, RbCl, BCl2, MgCl2, the compound with the greatest and the least ionic character. Question को थोड़ा घुमा दिया, क्या पूछा है, ग्रेटेस्ट आयनिक, इसका मतलब लीस्ट कोवेलेंट, और लीस्ट आयनिक मतलब ग्रेटेस्ट कोवेलेंट। चेक करेंगे, अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो ये अल्कली मेटल के हैं क्लोराइड और ये अल्कलाइन के, तो अल्कलाइन का कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा होगा किससे, अल्कली वालों से। और अगर इन दोनों में कंपेयर कराओगे तो बेरिलियम का साइज कम है, मैग्नीशियम का साइज ज्यादा है, इसका मतलब BCl2 का कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा होगा, मतलब आयनिक कैरेक्टर कम होगा। तो आंसर आपका आगरा और बदलापुर तो नहीं है, क्यों, BCl2 तो आना चाहिए। अब देखेंगे क्या बोला, ग्रेटेस्ट आयनिक कैरेक्टर मतलब लीस्ट कोवेलेंट। लीस्ट कोवेलेंट कैसे पता चलेगा, जिसमें कैटायन का साइज ज्यादा है तो ढोलकपुर आंसर आ जाएगा। भैया MgCl2, यहां तो MgCl2 का तो चार्ज ज्यादा है, इससे RbCl का आयनिक कैरेक्टर ज्यादा होगा, समझ रहे हो। तो स्मॉल कैटायन, ठीक, large anion, high charge, charge जितना ज्यादा बेटा उतना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होगा। क्लियर है एकदम, आगे बढ़े, वेरी गुड। सेकंड वरदान आ रहा है आपके सामने हाइब्रिडाइजेशन, और ये ऐसा वरदान है जिससे बहुत सारे वरदान कनेक्टेड हैं, एक ही तरीके से बहुत सारे सवाल आप कर लोगे। हाइब्रिडाइजेशन, वीएसईपीआर थ्योरी और आपका डाइपोल मोमेंट, ध्यान से देखना जरा, बस इसमें थोड़ी सी चीजें मेरे अकॉर्डिंग आप सीख लो और काम हो जाएगा आपका। क्या सबसे पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए, पहले तो मैं लिख देता हूं कि ये चल क्या रहा है, ये अपना वरदान नंबर टू चल रहा है, ठीक है। अब देखना जरा ध्यान से क्या लिखना है आपको। नंबर वन पॉइंट पता होना चाहिए हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ये पता होना चाहिए किसके, of central atom, of central atom. आपसे यूजुअली एग्जाम में सेंट्रल एटम का हाइब्रिडाइजेशन पूछा जाता है, बहुत सारे केसेस ऐसे ही होते हैं। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेंट्रल एटम में कैसे होंगे? अगर तुम्हारा central atom L I B, boron, carbon, nitrogen, oxygen, halogen और एक अलग से याद रखना है जिनॉन, क्योंकि जिनॉन के कंपाउंड्स होते हैं बेटा, जिनॉन का बहुत इंपॉर्टेंट भी है हमारे लिए। तो मैं यहां लिख देता हूं, एल आई में एक होगा, बेरिलियम दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन याद रखने में आपको कभी जिंदगी में समस्या नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि आपके वन से लेकर शुरू होते हैं, एट तक जाते हैं, ये आप जानते ही हो, मैंने सीक्वेंस में लिखा है। और जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन इनमें हैं, इनके नीचे वालों में भी सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर मैं ग्रुप में चलूं तो सेम होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया वैलेंस इलेक्ट्रॉन। सेकंड पॉइंट आपको क्या पता होना चाहिए? सेकंड पॉइंट पता होना चाहिए आपको क्या? शेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स। क्या? शेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स ऑफ क्या? Side atoms. Sharing electron of side atoms. ध्यान से देखना जरा, साइड एटम आपको यूजुअली क्या मिलेगा? आपको हाइड्रोजन मिला, हेलोजन मिला तो एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं। अगर आपको ऑक्सीजन फैमिली साइड एटम में मिला तो क्या आएगा? दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग आएगी। और अगर नाइट्रोजन फैमिली मिला तो क्या आएगा बेटा? तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग आएगी। ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा मेरे अकॉर्डिंग सीख लो, फिर क्वेश्चन सारे बन जाएंगे। अगर बेटा एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो एक सिग्मा और एक पाई बनेगा, पाई को हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करते हैं। और अगर तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो एक सिग्मा और दो पाई बनेगा, पाई को हम काउंट नहीं करेंगे। ये चीज हमें अप्लाई करनी है और आपका आंसर आ जाएगा। आंसर निकालने के लिए क्या करना है, पॉइंट नंबर थ्री इसमें अपन ऐड कर लेते हैं। क्या आएगा इसको पहले आप पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। देखो ये वाला क्या था अपना फजांस रूल, देखो शुरुआत से बताता हूं, Vardaan Series शुरू हुई थी अपनी, ये परसेंटेज वगैरह देख लो आप अच्छे से, नोट करना चाहो इसको फजांस रूल को पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चन है, आपको टाइम दे रहा हूं पॉज करके नोट करने के लिए, ये हो गया, ठीक, पॉज करके नोट करने के लिए ये वाला आ गया। अब इसमें हमें क्या अप्लाई करना है वो देखो, कर लिया नोट, चलो अब देखना जरा ध्यान से, इसी में ही मैं ऐड कर देता हूं थर्ड पॉइंट। तीसरा पॉइंट ये है कि अगर बेटा सिग्मा प्लस लोन पेयर इसका सम आपका दो आया तो हाइब्रिडाइजेशन होगा एसपी, अगर तीन आया तो sp2, अगर चार आया तो sp3, पांच आया तो sp3d, छह आया तो D two, और बेटा सात आया तो sp3 d3। ये कहानी है, खत्म कहानी इससे। क्या क्वेश्चन बनेंगे आपसे एग्जाम में, हाइब्रिडाइजेशन क्वेश्चन पेपर में देखना आप और सीधे बना देना, ठीक है। चलो अब मैं आपको कुछ सवाल बता रहा हूं, इसको पॉज करके नोट करो फटाफट से। चलें आगे, ओके चलो देखो क्या कह रहे हैं, hybridization of the underline atom changes in, किसमें हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है। देखो AlH3 मैं आपको अप्लाई करके बता देता हूं, पहला क्वेश्चन तो आराम से सीखो। अंडरलाइन एटम क्या था, एल्यूमिनियम। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, जितने बेटा बोरॉन में होंगे, बोरॉन में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तीन, माइनस हाइड्रोजन क्या है बेटा, साइड एटम कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, एक इलेक्ट्रॉन, और तीन हाइड्रोजन तीन इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा, तीन माइनस तीन जीरो इलेक्ट्रॉन, जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर। यहां जो डिजिट लिखा है इसको उठा लो, इतने ही सिग्मा लिख दो, तो क्या लिखोगे, three sigma plus zero lone pair, sum क्या आ गया थ्री, आंसर क्या आ गया आपका तीन पर sp2, खत्म। इतना ही करना था बस, ठीक है। अगला देखना जरा AlH4 negative, ध्यान से देखना, AlH4 negative, इसको अंडरलाइन किया, एल्यूमिनियम में वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है, अगर बेटा नेगेटिव चार्ज लगा है तो एक ऐड कर दो, कितने हो गए चार, और चार हाइड्रोजन चार इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेंगे, जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर। ये जो डिजिट लिखा है इतने ही क्या होंगे सिग्मा, बस खत्म। तो चार सिग्मा जीरो सम हो गया चार, sp3। ध्यान से देखो पहले क्या था sp2, अब क्या हो गया sp3, hybridisation change हो गया, आंसर क्या आ गया आगरा। बाकियों में और देख लेते हैं भाई, आंसर तो आ गया, और सीख लो, पहले क्वेश्चन है और सीख लो। अगर बी वाले को चेक करें तो देखना जरा H2O, इसको अंडरलाइन किया, सेंट्रल एटम छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन में मैंने बताया था, साइड एटम हाइड्रोजन दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन के कितने लोन पेयर होंगे, दो, वेरी गुड, दो लोन पेयर। ये डिजिट लिखा है साइड एटम का, दो सिग्मा दो लोन पेयर, सम चार, एक एस तीन पी, sp3। अगला H3O plus देखना जरा। अब मुझे आप बताओ ऑक्सीजन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह होते हैं, प्लस लगा है तो एक कम कर दो पांच, माइनस तीन शेयर कर लेगा, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया बेटा एक लोन पेयर, और यहां तीन डिजिट लिखा है तो तीन सिग्मा प्लस एक लोन पेयर सम चार, आंसर sp3। क्या हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ? नहीं हुआ, ठीक है, तो बी आंसर इसलिए नहीं था। सी वाला चेक करके बता रहा हूं, ध्यान से देखना। NH3 में अगर मैं बात करूं, इसको अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच, माइनस तीन की शेयरिंग, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक लोन पेयर, तीन डिजिट लिखा है, तीन सिग्मा एक लोन पेयर, सम क्या आ गया चार, आंसर क्या आ गया sp3, खत्म। इतना आसान है भैया। NH4 plus, आ जाओ जरा फटाफट से, नाइट्रोजन को अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन में पांच, प्लस लगा है कितने बचे चार, माइनस चार शेयर, जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर, चार डिजिट लिखा है, चार सिग्मा zero lone pair, sum आ गया चार, आंसर sp3। हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ, इसलिए तो आंसर आ रहा था तुम्हारा, है ना। ये कहानी है, ऐसे आपको अप्लाई करना है। बहुत सारे क्वेश्चन लेके आए हैं अपन, मजा आ जाएगा। चलो नोट करो फटाफट से पॉज करके, ठीक है, चले आगे बेटा। ओके, देखो क्या कह रहे हैं, the hybridization of orbital of nitrogen atom, ठीक है, इन BF3। अच्छा ये तो यहां पर नाइट्रोजन गड़बड़ लिख दिया क्योंकि यहां BF3 लिखा है, तो नाइट्रोजन तो नहीं होना चाहिए यहां पर। अंडरलाइन एटम कर देता हूं मैं इसको, ठीक है। यहां पर hybridization of orbital of underline atom, ठीक है, अंडरलाइन एटम इन, यहां पर अपन अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है, ध्यान से करना आप, इसको किया, इसको किया और इसको किया, अंडरलाइन वालों को कर लेते हैं, ठीक। चलो शुरू करो जरा, BF3 स्टार्ट करना बेटा। BF3 अंडरलाइन एटम क्या था? बोरॉन। चलो शुरू करें। वैलेंस इलेक्ट्रॉन बताओ कितने हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तीन, माइनस हेलोजन की शेयरिंग, एक इलेक्ट्रॉन की तीन हेलोजन, तीन की, जीरो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, जीरो लोन पेयर, डिजिट क्या लिखा है? तीन, तीन sigma, zero lone pair, sum आ गया तीन, आंसर आ गया sp2। अगला बताओ, NO2 plus, NO2 plus underline किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं नाइट्रोजन के पास? बोलो, पांच थे, पांच थे, प्लस लगा है चार। अब देखना जरा, ऑक्सीजन की शेयरिंग बेटा दो इलेक्ट्रॉन की, तो दो ऑक्सीजन की चार इलेक्ट्रॉन की, चार माइनस चार, zero electron, zero lone pair, यहां डिजिट क्या लिखा है? दो, तो दो sigma, zero lone pair, sum आ गया दो, आंसर आ गया एसपी। ठीक, अगला देखना जरा, NH4 plus, NH4 plus underline, पांच बैलेंस थे, प्लस लगा है चार बचे, चार की शेयरिंग, जीरो इलेक्ट्रॉन बेटा, जीरो लोन पेयर, चार सिग्मा, जीरो एलपी, आंसर आ गया सम चार, आंसर sp3। तो क्या आया? sp2 आया पहले वाले अंडरलाइन एटम का, दूसरे वाले का sp आया, तीसरे का sp3। sp2, sp, sp3 is the answer respectively. Check करें जरा क्या कह रहे हैं, sp2, sp, sp3, sp2, sp, sp3, Badlapur answer आएगा आपका, कर लिया होगा आप लोगों ने, सही है, वेरी गुड। ठीक, यहां थोड़ा करेक्शन कर लेना, ऑर्बिटल ऑफ नाइट्रोजन लिखा था ना, अंडरलाइन एटम कर लेना, मैंने अंडरलाइन कर दिया, बोरॉन नाइट्रोजन एंड नाइट्रोजन। ठीक, फटाफट से नोट करो पॉज करके, ठीक है, चलें आगे। अगला सवाल, the number of lone pair of the electron in I three negative. I three negative में मुझे बताना है, देखो इसी तरीके से आप लोन पेयर वाला सवाल भी कर लोगे, देखना जरा ध्यान से। आई थ्री नेगेटिव आया बेटा, मैं इसको लिखूंगा I minus I two, ये सेंट्रल हो गया, ये साइड मान लो, तो क्या करो, सेवन वैलेंस होते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेंट्रल एटम के लिए, सेवन माइनस एक लगा है तो एट माइनस दूसरे जो आयोडीन लगे हैं दोनों वो साइड एटम है, एट माइनस टू कितना हो जाएगा, क्यों साइड एटम में तो एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है ना हेलोजन की, एट माइनस टू बड़ा सिक्स इलेक्ट्रॉन मतलब तीन लोन पेयर। क्या बात है सर, मजा आ गया। दो सिग्मा प्लस तीन लोन पेयर, सम आ गया पांच, आंसर आ गया क्या sp3d। मैंने हाइब्रिडाइजेशन भी निकाल दिया, लेकिन लोन पेयर पूछा है, लोन पेयर कैसे करोगे, ये जो लिखा है ना तीन लोन पेयर, ये किस पर आए, ये आए तुम्हारे सेंट्रल एटम पर, ध्यान रखना सेंट्रल एटम पर तीन आए। उन्होंने सवाल में कहीं नहीं लिखा कि सेंट्रल पे निकालना है, total number of lone pair निकालना है। तो बेटा सेंट्रल पर तीन आए, इन साइड पर कितने आएंगे बेटा, आयोडीन वन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है तो एक बॉन्ड बनाता है, आयोडीन के पास इलेक्ट्रॉन एक बॉन्ड उसने बना लिया तो छह इलेक्ट्रॉन बच गए ना उसके पास, आयोडीन के पास। इसका मतलब हर एक आयोडीन के पास तीन लोन पेयर यहां भी होंगे, इंटू दो कर दूंगा क्या आ जाएगा सिक्स लोन पेयर, और तीन बेटा यहां से आए थे तो final answer six LP plus central के तीन एलपी, टोटल हो गए नाइन एलपी। अगर साइड एटम में लोन पेयर निकालना है, ध्यान से सुनना, साइड एटम में लोन पेयर निकालना है तो जितने बॉन्ड उसने बनाए वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से माइनस कर दो। अब आप बोलोगे सर साइड एटम के लिए तो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन देखते थे, बेटा वो हाइब्रिडाइजेशन के लिए देखते थे। अगर लोन पेयर निकालना है ना तो साइड एटम ने जितने बॉन्ड बना लिए, क्योंकि एक बॉन्ड बनाने पर एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, वैलेंस में से उतने माइनस कर दो, इसलिए मैंने लिखा यहां पर, है ना। तो आंसर क्या आ गया, तीन प्लस तीन प्लस तीन nine, Dholakpur is the final answer. Note करो फटाफट से, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, okay. The type of hybridization and number of lone pair, देखना, ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑफ xenon। अब देखो उन्होंने बोल दिया साफ साफ, लोन पेयर ऑफ xenon चाहिए, किसमें, XeOF4 में। ध्यान से देखो यहां पर एक से ज्यादा साइड एटम है, घबराने की कोई बात नहीं, सही जगह आए हो। देखो valence electron eight minus, side atom दोनों है, ऑक्सीजन भी है फ्लोरीन भी है, तो ऑक्सीजन कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, दो, प्लस एक फ्लोरीन एक शेयर करता है, चार फ्लोरीन चार कर लेगा, तो आठ में से छह माइनस हो जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक लोन पेयर। यहां देखना जरा, थोड़ी देर के लिए वन लिख दूं, ठीक है। तो एक सिग्मा यहां से, ये डिजिट लिखा है, चार सिग्मा यहां से, टोटल कितने सिग्मा, पांच सिग्मा। तो बेटा पांच सिग्मा प्लस एक लोन पेयर, सम आ गया छह, छह पर sp3d2, ये आ गया बेटा हाइब्रिडाइजेशन। और लोन पेयर किसका चाहिए था, टोटल नहीं चाहिए, क्या चाहिए, xenon का चाहिए आपको, है ना। तो कितने आ गए, एक लोन पेयर, ये किस पर होगा, सेंट्रल एटम पर होगा, ठीक है। देख लो जरा answer, sp3d2 and one, sp3d2 and one, क्या हो गया भैया, कोई ऑप्शन ही नहीं मिल रहा इसमें। sp3d2 and one, आठ, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, एट माइनस दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, चार यहां पर छह, आठ माइनस छह, दो इलेक्ट्रॉन, एक लोन पेयर, बिल्कुल सही है, परफेक्ट है भाई। आठ माइनस छह, ऑप्शन गड़बड़ दे रखे हैं यहाँ पर, तो चार और एक पांच, पांच सिग्मा एक लोन पेयर, छह sp3d2, एकदम सही है ये तो।
sp3d2 एकदम सही है, लोन पेयर बस करेक्ट कर लो। किस पर पूछे थे आपसे? जिनॉन पर पूछे थे। चार यहां, दो यहां, छह हो गए, दो इलेक्ट्रॉन एक लोन पेयर, करेक्शन कर लेते हैं। sp3d2 यहां लिखा है ना, यहां पर आप क्या कर लो बेटा, इधर एक लोन पेयर कर लो, बदलापुर आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैंने ऐसा कर दिया और आंसर लगा दिया बदलापुर। क्लियर है एकदम, ठीक है। चेक कर लो एक बार अच्छे से जो मैंने सिखाया। वैलेंस इलेक्ट्रॉन आठ थे, एक ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, चार फ्लोरीन चार इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, आठ माइनस छह दो, एक ही लोन पेयर तो आएगा, है ना। और चार और एक पांच सम पांच सिग्मा का हो गया, एक हो गया लोन पेयर का, पांच सिग्मा हो गया, एक लोन पेयर, छह sp3d2, बिल्कुल सही, परफेक्ट आंसर। बदलापुर लगा लो, करेक्शन है, ठीक है। चलें आगे, ओके चलो नोट कर लेना। अगला, द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ सल्फर, किसमें? सल्फर डाइऑक्साइड क्या होता है बेटा? SO2, अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह होते हैं सल्फर में, माइनस दो ऑक्सीजन चार इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, एक लोन पेयर बचेगा, दो डिजिट लिखा है, दो सिग्मा, एक लोन पेयर, सम तीन, आंसर sp2। sp2 मतलब Chennai is the answer, note करेंगे जल्दी से, ठीक है। चले आगे, अगला देखो, the species in which the central atom used sp2 hybrid orbital in its bonding. देखो PH3 में अगर मैं बात करूं, ड्रैगोज रूल बेटा एक होता है, ड्रैगोज रूल के अकॉर्डिंग हम बोलते हैं नो हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, नो हाइब्रिडाइजेशन। ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि थर्ड पीरियड और उसके नीचे वाले हाइड्राइड में अगर बात करूं, ध्यान रखना, तो वो हाइब्रिडाइजेशन में पार्ट नहीं लेते, ठीक है। अगला SbH3 भी सेम यही है, ड्रैगोज रूल, यहां भी यही एरो लगा दो, यहां भी यही था। NH3 में आप साफ साफ बोल सकते हो sp3, कैसे? अंडरलाइन किया, पांच वैलेंस माइनस तीन शेयरिंग, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक लोन पेयर और तीन डिजिट हो गया, तो तीन सिग्मा एक लोन पेयर, सम आ गया आपका चार sp3, ठीक है। अगला आंसर है CH3 प्लस ही बचा है, एक चेन्नई आंसर है। देखो CH3 प्लस, कार्बन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होते हैं, प्लस लगाए तो एक कम कर देना, तीन बचे, शेयरिंग तीन की, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या है बेटा? जीरो लोन पेयर, तीन क्या होगा सिग्मा, जीरो क्या होगा लोन पेयर, सम कर दिया तीन, आंसर आ गया sp2। ऐसा है। ए वाले और डी वाले में नो हाइब्रिडाइजेशन बोलता है अकॉर्डिंग टू ड्रैगोज रूल, बी वाले का sp3, सी वाले का sp2, आंसर नोट कर लो, ठीक है। इस तरीके से एग्जाम में करके आना भाई, ये जो कर रहे हैं ना ये तुम लोगों के लिए किया जा रहा है, क्वेश्चन गलत करके मत आ जाना Chemical Bonding का। The type of hybrid orbital used by the chlorine in ClO2 negative, देखना जरा, ClO2 नेगेटिव अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन नेगेटिव लगा है एट माइनस दो ऑक्सीजन चार इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे, चार इलेक्ट्रॉन बचेंगे, दो लोन पेयर, और ये दो क्या लिखा है डिजिट, दो सिग्मा दो लोन पेयर, सम आ गया चार, आंसर आ गया sp3, आगरा आंसर है। इतने सारे क्वेश्चन क्यों कराए जा रहे हैं? क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन करके आओ। चले आगे, वेरी गुड, पॉज करके नोट भी करते जाना। अगला, which of the following compound has sp2 hybridization, check करें, CO2 CO2 अंडरलाइन किया, चार माइनस चार, अब तो समझ गया ना, साइड एटम, दो इलेक्ट्रॉन, दो ऑक्सीजन, चार इलेक्ट्रॉन, जीरो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, जीरो लोन पेयर बचेंगे, दो हो गए सिग्मा, जीरो हो गए लोन पेयर, सम आ गया बेटा दो, आंसर आ गया एसपी। आपको sp2 चाहिए, बी ऑप्शन चेक करेंगे, ये ए हो गया। सोडू, क्या सोडू, छह माइनस चार, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक लोन पेयर, दो क्या हो गए बॉन्ड पेयर, और एक क्या हो गया लोन पेयर, ठीक है, दो बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर, क्या आ गया सम बेटा तीन, तीन आ गया मतलब sp2। बस यही तो आंसर है बदलापुर। बाकी चेक करके बता देता हूं, N2O वाला चेक कर लो, N2O में N NO लिख लो, एक अंडरलाइन कर लो N और बाकी साइड बना लो। अगर सेंट्रल होता है तो पांच, साइड होता है तो तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, ये दो करता है तो जीरो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, जीरो लोन पेयर आएगा, ठीक है। सेंट्रल एटम की बात कर रहा हूं, एक यहां लिख लेता हूं थोड़ी देर के लिए, एक यहां, एक और एक क्या हो गया दो सिग्मा, जीरो लोन पेयर, सम आ गया दो, आंसर आ गया एसपी, ऐसा होता है, ठीक है। अगला तो सीओ है, लीनियर है बिल्कुल, है ना, तो उसका तो टेंशन है नहीं। आंसर क्या आ गया आपका, बदलापुर पहले से ही आ गया था, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड, नोट कर लिया, ओके। अगला hybridization of atomic orbital nitrogen in this, nitrogen का निकालना है, देखना जरा बेटा, NO2 प्लस अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच प्लस लगा है चार, चार माइनस चार, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब जीरो लोन पेयर, दो क्या लगा है digit, two bond pair plus zero lone pair, sum आ गया दो, आंसर आ गया एस पी एस पी, बस दो पे एसपी आ गया। तो NO2 प्लस का एसपी है, चेक कर लो, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये दो बचे बस, अगला चेक कर लेंगे आंसर आ जाएगा। NO3 नेगेटिव देखना जरा बेटा, है ना, अंडरलाइन पांच माइनस लगा है छह, छह माइनस छह जीरो इलेक्ट्रॉन, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया बेटा, जीरो लोन पेयर, और तीन क्या लगा है डिजिट, तो तीन sigma zero lone pair, sum आ गया तीन, आंसर आ गया sp2। अब देख सकते हो आप आंसर एसपी और sp2, आंसर इज बदलापुर। अगले का sp3 आएगा। NH4 प्लस चेक कर लेते हैं, NH4 प्लस अंडरलाइन किया, पांच एक प्लस लगा है, कितने बचे चार, चार माइनस चार जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो एलपी, चार क्या है डिजिट, चार सिग्मा जीरो एलपी, सम क्या आ गया चार, आंसर आ गया sp3, खत्म। नोट कर लो पॉज करके, ठीक है। अगला वरदान नंबर तीन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा, देखना जरा ध्यान से। वीएसईपीआर थ्योरी हम लगाएंगे। वीएसईपीआर थ्योरी में आपको तो पता ही है, रिपल्सन के अकॉर्डिंग हम चलते हैं। Lone pair lone pair repulsion पहले लगाएंगे, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर लगाएंगे और बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर लगाएंगे, ठीक है। डिटेल थ्योरी की तो अपन बात नहीं कर रहे हैं, अपन आपको एग्जाम में क्वेश्चन करने के तरीके बता रहे हैं, इसलिए तो अपन ये सीरीज लेके आए हैं, है ना।
चलो L P L P L P P P, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, ऐसा होता है रिपल्सन, आप सबको पता है। क्वेश्चन कैसे करना है इसका, मैंने आपको हाइब्रिडाइजेशन का तरीका बताया, सेम वही लगाना है, बस आपको क्या करना है, इसकी एक टेबल याद रखनी है। क्यों, इससे हम क्या पता लगाते हैं, ज्योमेट्री और शेप के बारे में पता लगाते हैं वीएसईपीआर थ्योरी से, तो वो आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। कैसे, पहले मैं आपको ज्योमेट्री के बारे में बता रहा हूं, ठीक है, ध्यान रखना। पहला पॉइंट, ठीक, ज्योमेट्री लिखा हो, ध्यान से सुनना, क्वेश्चन में ज्योमेट्री लिखा हो या स्ट्रक्चर लिखा हो, स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर, ठीक है, तो कैसे करना है, जो हमारा सिग्मा और लोन पेयर का सम आया करता था, ठीक है, जो मेरे अकॉर्डिंग सिग्मा और लोन पेयर का सम आता था वो चेक करना है। दो आया, तीन आया, चार आया, पांच आया, छह आया और सात आया, बस यहीं तक याद करके जाना। दो पर होता है बेटा लीनियर ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर, ठीक है, तीन पर होता है ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर, चार पर होता है टेट्राहीड्रल, पांच पर होता है ट्राइगोनल बाई पिरामिडल टीबीपी। क्या बोला मैंने, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। छह पर होता है ऑक्टाहीड्रल, ठीक है, और सात पर होता है पीबीपी, पेंटागोनल बाई पिरामिडल। क्या बोला मैंने, पेंटागोनल बाई पिरामिडल, पेंटागोनल बाई पिरामिडल। तो इस तरीके से आप इसको याद कर लेना, ठीक है। तो ये ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर हो गए। अब एक टेबल और मैं आपके सामने बना रहा हूं जिसमें सिग्मा और लोन पेयर के अकॉर्डिंग शेप हम बताते हैं किस तरीके से। पहले ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर नोट करो, करना वही है जो अब तक करते आए हो, उसी से ही आंसर आएगा इसका भी, है ना, सिग्मा लोन पेयर के सम से, ठीक है। चलें आगे, अगला देखना जरा। अब मैं आपको बता रहा हूं सेकंड पॉइंट में, अगर मैं शेप के बारे में बात करूं, ठीक, तो किस तरीके से लिखना है मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने आपको सिखाया है। आप सिग्मा निकालो, ठीक है, लोन पेयर निकालो, ठीक, और यहां पर शेप लिख दो। सिग्मा निकालो, लोन पेयर निकालो, शेप लिख दो। अगर मान लो कभी बेटा अनपेयर आ गया तो अनपेयर को भी लोन पेयर के साथ काउंट कर लेना। जैसे मान लो तीन इलेक्ट्रॉन आए तो तीन इलेक्ट्रॉन में क्या करो, दो इलेक्ट्रॉन को एक लोन पेयर बोल दो और एक इलेक्ट्रॉन को एक अनपेयर बोल दो, सम कर दो, टू आ जाएगा। तो तीन इलेक्ट्रॉन का मतलब सम आपका टू आएगा उसका, ठीक है। चलो सिग्मा बॉन्ड के बारे में बात कर रहे हैं, केस बना दे रहा हूं, two zero, two one, two two, two three. Shape क्या होगा, लाल, एल ए ए एल, लाल, ओ मेरे लाल, वही वाला लाल याद रखो। एल मतलब बेटा लीनियर, ए मतलब angular, yes you are right, A मतलब एंगुलर, एल मतलब लीनियर, बस काम खत्म, ठीक। एंगुलर को हम वी शेप या बैंड शेप भी लिखते हैं, ये ध्यान रखिएगा, वी शेप या बैंड शेप भी लिखते हैं। ये टू वाली टेबल है, फटाफट नोट करेंगे, फिर मैं आपको अप्लाई करना सिखा दूंगा, ठीक है। अब मैं चल रहा हूं आगे, ठीक, नोट कर लिया इसको। अब देखो अगला, इसी में ही हम क्या करेंगे, थ्री वाली टेबल ऐड कर लेंगे, देखना ध्यान से। ये हो गई टू वाली, थ्री वाली देखेंगे।
Three zero, three one, three two. इसमें याद रखना ट्रिपल टी, ट्रिपल टी में क्या हो गया, ट्रिपल टी में क्या हो गया, ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर। दूसरा क्या हो गया, ट्राइगोनल पिरामिडल। दूसरा क्या हो गया बेटा, ट्राइगोनल पिरामिडल। टी तीसरा क्या होगा, टी शेप, इस तरीके से, ठीक है। डायरेक्ट एग्जाम में ये नाम से ही आती है, मैक्सिमम क्वेश्चन नाम से ही आते हैं, तो नाम ध्यान रखो सीधे, है ना। अच्छा इसी में ही फोर वाली ऐड कर लेते, जगह बच गई। अगला देखो four zero, four one, four two. Four zero में होता है टेट्राहीड्रल, टेट्राहीड्रल। फोर वन में होता है बेटा सीसॉ, जानते हो सभी लोग। और फोर टू में होता है स्क्वायर, स्क्वायर प्लेनर। क्या होता है, स्क्वायर प्लेनर। फटाफट पॉज करके नोट करो जल्दी से फटाफट, फिर फाइव जीरो सिक्स और वन सेवन वाला कर लेंगे, ठीक है। चलें आगे, चलो इसी को ही हम क्या करेंगे, copy sir, copy sir, copy. ये हो गया चार तक, ठीक है। अब देखो पांच वाला, छह वाला और सात वाला, देखना ध्यान से। पांच जीरो पांच एक छह जीरो छह एक सात जीरो, खत्म सारे केस, बन गया सवाल आपसे एग्जाम में, ठीक है। पांच जीरो क्या है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। पांच एक होता है स्क्वायर पिरामिडल, स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है। सिक्स जीरो होता है ऑक्टाहीड्रल, ऑक्टाहीड्रल। सिक्स वन होता है डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहीड्रल, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहीड्रल। और सेवन जीरो होता है पेंटागोनल बाइपिरामिडल। ये ध्यान रखना, टीबीपी का मतलब ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, पीबी का मतलब पेंटागोनल बाइपिरामिडल। बस फटाफट से इसको नोट करो, फिर मैं क्वेश्चन में अप्लाई करके दिखाऊंगा आपको, प्रीवियस ईयर के सवाल में लगा के दिखाऊंगा, डायरेक्ट हो जाएगा काम। चलो हो गया, चलो आगे बढ़ रहे हैं। देखो जरा ध्यान से क्या कह रहे हैं, द पेयर ऑफ स्पीसीज क्या हैविंग आइडेंटिकल शेप्स, ये पूछा आपसे, ध्यान रखना। चलो XeF2 के बारे में निकालेंगे, अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आठ माइनस शेयरिंग कितने की, देखो वही तरीका लगा रहा हूं मैं, है ना। एट माइनस टू, सिक्स इलेक्ट्रॉन का मतलब तीन लोन पेयर, ठीक है, और दो क्या है आपका sigma, two sigma three lone pair. अगर आपको हाइब्रिडाइजेशन निकालने को बोले, सम कर देना पांच एस पी थ्री डी, एक ही तरीके से दोनों क्वेश्चन हो रहे हैं ना। और आपसे अगर यहीं रुक जाओ, दो सिग्मा तीन लोन पेयर, लाल हो गया ये तो भैया लीनियर, ठीक है। अगर हाइब्रिडाइजेशन पूछता तो एस पी थ्री डी, देखो कितना अच्छा है, एक ही चीज से दोनों काम हो रहे हैं। सीओ टू देखना बेटा, अंडरलाइन दो, सॉरी चार, दो नहीं चार, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन माइनस चार की शेयरिंग, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब बेटा जीरो एलपी, दो सिग्मा जीरो एलपी। अगर आप सम कर दो तो हाइब्रिडाइजेशन पे पहुंच जाओ, और यहीं रुक के दिमाग में टेबल सोच लो तो टू जीरो हो गया है ना, क्या हो जाएगा लीनियर।
क्या हो गया? लीनियर। ठीक, तो ये भी लीनियर, ये भी लीनियर, आंसर यही आ गया। बाकी मैं बोल देता हूं, आप कर लेना। BF3 आएगा तीन सिग्मा जीरो लोन पेयर, कर लेना एक बार मेरे तरीके से। तीन सिग्मा जीरो लोन पेयर मतलब ट्राइगोनल प्लेनर। PCl3 आएगा तीन सिग्मा एक लोन पेयर, ट्राइगोनल पिरामिडल, अलग अलग है, है ना शेप्स। PF5 आएगा ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। IF5 आएगा स्क्वायर पिरामिडल, पांच जीरो पांच एक, केस बता रहा हूं, ये तीन जीरो तीन एक, पांच जीरो पांच एक, अलग अलग शेप है। चार जीरो चार एक, टेट्राहेड्रल सीसॉ। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़े, नोट कर लो इसको, आंसर आपका आगरा था, आंसर सब लगाते जा रहे हैं ना अपन तो। ओके चलो भाई कहां पहुंच गए? हाँ, अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा। चलो भाई शुरू करेंगे। Which of the following has the regular tetrahedral structure? चार जीरो, चलो चेक करो। BF4 नेगेटिव अंडरलाइन करेंगे। बोरॉन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है, नेगेटिव लगा है चार, चार माइनस चार जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब बेटा जीरो लोन पेयर। फोर क्या लिखा है? सिग्मा जीरो लोन पेयर, बस चार जीरो का केस यही तो होता है यार, टेट्राहेड्रल कहां जा रहे हो देखो। और अगर मान लो हाइब्रिडाइजेशन पूछते सम चार आंसर sp3, क्या बात है। अगला बोल देता हूं मैं, आंसर तो आ गया आपका टेट्राहेड्रल आगरा। SF4 आएगा चार एक का केस, सी सौ, हाइब्रिडाइजेशन sp3d। अगला XeF4 आएगा चार दो का case, square planar, hybridization sp3d2, CO2 sp linear. Answer note करना है, अब तो समझ गए कहानी पूरी, चलें आगे। अगला, in which the following pair the two species are not isostructural. कौन से आइसोस्ट्रक्चरल नहीं है? ऑप्शन ए चेक करते जाएंगे। CO3 2 नेगेटिव अंडरलाइन किया, कार्बन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार, माइनस दो मतलब छह, माइनस माइनस छह, जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर। तीन आ गए आपके सिग्मा, जीरो लोन पेयर, तीन जीरो का केस बनाइए, केस से चेक कर लिया करो। हाइब्रिडाइजेशन निकालना, सम कर दो तीन, ठीक है, sp2। NO3 नेगेटिव चेक कर रहा हूं, NO3 नेगेटिव अंडरलाइन, छह हो गए बैलेंस, क्यों पांच से नेगेटिव लगा है, नेगेटिव जितने लगे हो ना उतने ऐड कर दो, पॉजिटिव जितने लगे हो उतने निकाल दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से। छह माइनस छह जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब बेटा जीरो लोन पेयर, तीन क्या है सिग्मा, जीरो क्या है लोन पेयर, तो ये दोनों सेम केस आ गए, मतलब ये आइसोस्ट्रक्चरल हैं। अगला चेक करेंगे, B option PCl4 plus, PCl4 plus, check कर लो जरा एक बार, अंडरलाइन किया, पांच प्लस लगा है चार, चार माइनस चार जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर, चार क्या हो गए सिग्मा, जीरो क्या आ गया लोन पेयर, चार जीरो का केस। मान लो हाइब्रिडाइजेशन पूछना होता है बेटा, सम कर देते चार sp3 है ना। अगला इसी का ही एक भाई और दिया है SiCl4 अंडरलाइन चार वैलेंस, क्यों सिलिकॉन कार्बन के नीचे आता है, कार्बन में चार तो सिलिकॉन में भी चार, ग्रुप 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 में चलोगे तो सेम है।
चार माइनस चार जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब बेटा क्या है, जीरो लोन पेयर। चार क्या हो गए, सिग्मा, जीरो क्या हो गया, लोन पेयर, चार जीरो का केस, तो ये भी आंसर नहीं है। अगला पी एफ फाइव और B R F five check करेंगे, सी ऑप्शन पर चलेंगे, देखें जरा सी ऑप्शन, P F five underline किया, पांच माइनस पांच जीरो इलेक्ट्रॉन मतलब जीरो लोन पेयर, और पांच क्या आ गए सिग्मा, जीरो क्या आ गए लोन पेयर। अगला डी, डी ऑप्शन इसी का ही दूसरा भाई, B R F five, B R F five underline किया, इसमें सेवन थे वैलेंस, माइनस पांच शेयरिंग, सात माइनस पांच दो इलेक्ट्रॉन मतलब एक लोन पेयर। ओहो, पांच सिग्मा एक लोन पेयर। बेटा ध्यान से देखना जरा इसको और इसको, ये पांच जीरो है, ये पांच एक है, शेप अलग अलग हैं। ये टीबीपी है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, और ये है स्क्वायर पिरामिडल। समझ गए बात को एकदम? तो यही आंसर है ना, नॉट पूछा था, Chennai is the answer. D वाला बता देता हूं, A L F six three negative जो दिया है इसका आएगा S P three D two, तो हाइब्रिडाइजेशन आएगा और ऑक्टाहेड्रल इसकी शेप आ जाएगी। एस एफ सिक्स की भी ऑक्टाहेड्रल आ जाएगी। देखो जीरो लोन पेयर अगर होते हैं ना तो ज्योमेट्री और शेप सेम होती है, है ना, ऐसा होता है। बाकी मैंने तरीका बताया, आप यही तरीका लगाना, एग्जाम में आंसर आ जाएगा आपका। चलें आगे, नोट कर लो इसको, ठीक है। अच्छा इसके बारे में एक इंफॉर्मेशन देता हूं, B R F five JEE में क्वेश्चन आ चुका है शायद दो हज़ार दस या ग्यारह में, उसमें टोटल नाइंटी डिग्री एंगल पूछे थे, तो इसमें नाइंटी डिग्री एंगल नहीं होते हैं। क्यों? लोन पेयर आ जाता ना एक, तो रिपल्सन होता है, रिपल्सन से परफेक्ट एंगल नहीं आता, यहां पर ध्यान रखना। जीरो उसका इंटीजर में क्वेश्चन आया था। आगे बढ़े, चलो भाई नोट करते जाओ साथ साथ। The molecule that has the linear structure, check करें जरा, A option C O two, underline किया, स्ट्रक्चर चाहिए ध्यान रखना है ना, लीनियर स्ट्रक्चर चाहिए ध्यान रखना। चार वैलेंस माइनस चार शेयरिंग, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब बेटा जीरो लोन पेयर। दो क्या लिखा है डिजिट, दो क्या हो गए सिग्मा, और जीरो क्या हो गए लोन पेयर। दो जीरो पर क्या होता है लीनियर। स्ट्रक्चर चाहिए था तो अपने को ऐसे दो जीरो को सम करके लिखना पड़ेगा, स्ट्रक्चर चाहिए ना तो इसको सम करके लिखो, दो जीरो मतलब दो, और दो पर क्या होता है लीनियर। ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर के लिए हम सम करके चेक करते हैं। एनओ टू का बताओ जरा। अच्छा ये बहुत बढ़िया सवाल ऑप्शन आ गया इसमें, आंसर तो खैर आपका आगरा आ गया, लेकिन मैं बी ऑप्शन चेक करके बता रहा हूं। देखो बी वाले में देखना जरा, एनओ टू लिखा है, ठीक है, अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच माइनस चार की शेयरिंग, एक इलेक्ट्रॉन, ओ एम जी एक इलेक्ट्रॉन आ गया। अभी तक तो पेयर आया करते थे, कोई टेंशन नहीं, अनपेयर आया ना उसको भी ले लो। कैसे? वन इलेक्ट्रॉन को मैं लिख रहा हूं वन अनपेयर इलेक्ट्रॉन, इसको लोन पेयर जैसे मान के कर सकते हो। दो क्या लगा है सिग्मा, और वन क्या लगा है यूपी इलेक्ट्रॉन मतलब अनपेयर इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और दो और एक का सम तीन हो गया, तीन मतलब ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है। इस तरीके से आपको चलना है।
अगला बता देता हूं, SO2 ये वाला आएगा आपका दो एक सम हो जाएगा ट्राइगोनल प्लेनर, इसका आएगा SiO2 दे तो टेट्राहेड्रल, SiO2 whole N के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, आप जानते ही हो, है ना। तो Agra is the final answer. चलें आगे। हम्म अगला, the molecule which has the pyramidal shape, pyramidal shape चाहिए है ना, PCl3 pyramidal shape चाहिए, PCl3 check करेंगे, अंडरलाइन पांच माइनस तीन, दो इलेक्ट्रॉन। देखो एक ही तरीका लगा रहा हूं मैं जब से आया हूं, है ना, <laughs> एक ही तरीका सीख के जाओ, उसी से आंसर आएगा। तीन क्या हो गया आपके, सिग्मा, एक लोन पेयर, तीन एक पर क्या आ गया, शेप पूछा है पिरामिडल, मतलब ट्राइगोनल पिरामिडल आ गया, ट्राइगोनल पिरामिडल। अगर हाइब्रिडाइजेशन पूछ लेते तो sp3, समझ रहे हो बात को, ऐसे करना है आपको, आंसर आगरा आ गया, बाकी बोल देता हूं आप कर लेना। ये आएगा आपका छह, तीन जीरो का केस, ट्राइगोनल प्लेनर आएगा। ये आएगा तीन जीरो का केस, ट्राइगोनल प्लेनर, ये भी तीन जीरो का केस, ट्राइगोनल प्लेनर, आप चेक कर लेना, है ना, आपका आंसर आगरा है। ओके आगे बढ़ूं। अगला, among the following species identify the isostructural pair, ध्यान से देखना, NF3 NO3 negative, BF3 H3O plus और N3H। अब देखना जरा ध्यान से, NF3 सभी में आ रहा है, इसके साथ पेयर आ रहा है H3O plus, तो अपन NF3 और H3O plus check कर लेंगे क्योंकि ऑप्शन में ज्यादा वही दिख रहा है, ऐसे चेक कर लिया करो, आपको चेक करना है ना। वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच माइनस तीन की शेयरिंग, मतलब दो इलेक्ट्रॉन, मतलब एक लोन पेयर। ध्यान से देखो, पांच माइनस तीन, दो इलेक्ट्रॉन, क्या बात है, मतलब एक लोन पेयर। तीन क्या लगा है बेटा, सिग्मा, और एक क्या है, लोन पेयर। क्या चाहिए था, आइसो स्ट्रक्चरल चाहिए, मतलब सम करेंगे तीन और एक, स्ट्रक्चर पूछा है ना बेटा, चार, चार पर क्या आ गया हाइब्रिडाइजेशन, sp3, स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल, है ना। अगला देखना जरा, कौन सा चेक कर रहा था मैं, H3O plus वाला, तो H3O plus अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन में छह होते हैं, प्लस लगा है पांच बचेंगे, साइड इलेक्ट्रॉन साइड तीन हो गए, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया बेटा, एक लोन पेयर, और तीन क्या हो गए, सिग्मा प्लस एक लोन पेयर, सम क्या हो गया चार, यही तो आ गया टेट्राहेड्रल। इसका मतलब, इसका मतलब NF3 के साथ H3O plus भी आएगा, मतलब आगरा और बदलापुर तो नहीं है आंसर, चेन्नई या ढोलकपुर में से होगा। अब इनको चेक कर लो, BF3 के साथ NO3 नेगेटिव और N3H चेक करना, ठीक है, ध्यान से देखना। BF3 चेक कर लो जरा पहले तो, BF3 को अंडरलाइन किया, तीन माइनस तीन, ठीक है, ये तो लिखना सीख गए ना, बोरॉन के लिए वैलेंस इलेक्ट्रॉन, फ्लोरीन के लिए साइड एटम, तीन माइनस तीन जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब क्या आ गया, जीरो लोन पेयर, और ये तीन डिजिट लिखा है, तीन sigma plus zero lone pair, sum आ जाएगा तीन, ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है, ट्राइगोनल प्लेनर आ जाएगा बेटा, ये ध्यान से देखना है ना। अगला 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 NO3 नेगेटिव चेक करना है, NO3 negative underline किया, छह हो गए इलेक्ट्रॉन, क्यों? वैलेंस पांच थे, नेगेटिव लगा सिक्स, सिक्स माइनस सिक्स कितना होता है बचपन से जानते हो, जीरो इलेक्ट्रॉन। क्या बात है Pankaj sir, zero lone pair. तीन क्या आ गया सिग्मा, जीरो क्या आ गया लोन पेयर, सम क्या आ गया तीन, आंसर क्या आ गया ट्राइगोनल प्लेनर। क्या बात है, कितने सारे क्वेश्चन लेकर आए आपके लिए, सब बन जाएंगे यार, है ना। आंसर आ गया ये वाला कॉम्बिनेशन, चेन्नई आंसर है। अब जरा इसका समझ लो, N3H का कैसे निकालोगे आप, क्या करो N3H को ऐसे लिख लो, N3H को ब्रेक करके ऐसे, H को हटा दो, है ना, N3 negative और H plus. अब देखो कैसे लिखना है, N3 negative को लिखना है N माइनस एन टू, जैसे तुमने किसको लिखा था I3 negative को लिखा था, है ना। अब देखना जरा, इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच थे, नेगेटिव लगा छह, छह माइनस छह जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब जीरो लोन पेयर। और ये क्या लिखा है दो सिग्मा जीरो लोन पेयर, अगर जीरो लोन पेयर है समा दो आ गया, दो पर क्या आ जाएगा लीनियर। देखो ध्यान से सुनना, अगर बेटा लोन पेयर तुम्हारे जीरो हैं तो ज्योमेट्री और शेप सेम आएगा, ठीक है, स्ट्रक्चर मतलब ज्योमेट्री हो गई। क्लियर है एकदम मामला, चेन्नई आंसर है। ओके समझ गए बात को। अगला सवाल और आ जाए, अरे बहुत सारे सवाल लाए हैं, चलो अगला question, the molecular shape, shape चाहिए और लोन पेयर भी चाहिए इन पर, है ना, two zero one lone pair of electron respectively, ठीक। और ये जो इलेक्ट्रॉन two zero one, one one one, zero one two, one zero two लिखे ना, ये सेंट्रल एटम भले ही ना लिखा हो, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलोगे तो बाय डिफॉल्ट वो यही पूछना चाह रहे हैं, ठीक है, सेंट्रल एटम के लिए। स्टार्ट करते हैं, एस एफ फोर, नहीं तो ऑप्शन में ऐसा होता ना, चार फ्लोरीन हो गए तो बारह तो यही हो जाएंगे, एक ये तेरह तो ऑप्शन में ही नहीं है ना, तो वो बाय डिफॉल्ट पूछना चाह रहे हैं कि सेंट्रल एटम का ही बताओ। अंडरलाइन किया छह माइनस चार, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन बेटा, दो इलेक्ट्रॉन मतलब एक लोन पेयर, चार क्या आ गया सिग्मा, एक क्या आ गया लोन पेयर, क्या चाहिए मॉलिक्यूलर शेप, चार एक पर क्या आ जाएगा सी सौ, और लोन पेयर ध्यान रखना एक, ठीक। अगला देखना जरा, C F four, C F four underline किया चार, चार माइनस चार जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब क्या आ गया जीरो लोन पेयर, सिग्मा क्या होगा चार, चार सिग्मा जीरो लोन पेयर, चार जीरो पर क्या होता है टेट्राहेड्रल। अब अगला वाला चेक करने की वैसे जरूरत नहीं है आपको, क्यों, आपको ये दोनों डिफरेंट आ गए ना, तो सेम वाला तो आंसर आना ही नहीं है, डिफरेंट आएगा, ठीक है। डिफरेंट में भी अभी अपन चेक कर लो जरा, डिफरेंट में भी लोन पेयर, डिफरेंट में लोन पेयर इसका एक ही है ना, बहुत बढ़िया, ढोलकपुर आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका मैं बता देता हूं, एक्स ई एफ फोर जब आप निकालोगे, निकाल लेना आप, इसका आएगा आपका शेप ना स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर और लोन पेयर आएंगे इसमें दो, ठीक है, तो one zero two, one zero two सही है, ढोलकपुर आंसर है, ठीक है, चेक कर लेना आप, मेरा इन दोनों को सॉल्व करके आंसर आ गया था, ठीक। चलें आगे, अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये अगला NO3 नेगेटिव देखना जरा क्या कह रहे हैं। आपको आइसो इलेक्ट्रॉनिक भी चाहिए और आइसो स्ट्रक्चरल भी चाहिए, मतलब आइसो इलेक्ट्रॉनिक के साथ स्ट्रक्चरल दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए। मुझे एक बात बताओ, नाइट्रोजन कार्बन ये जो सेंट्रल एटम है ये सेकंड पीरियड में आते हैं, क्लोरीन और सल्फर ये थर्ड पीरियड में आते हैं। मतलब नाइट्रोजन के साथ आइसोइलेक्ट्रॉनिक कॉम्बिनेशन इन दोनों में से तो कोई नहीं हो सकता, तो नाइट्रोजन का कार्बन के साथ ही हो सकता है अगर होगा तो, अगर होगा तो, है ना। और ClO3 नेगेटिव का SO3 के साथ होगा अगर होगा तो, है ना। चेक कर लेते हैं जरा, ए ऑप्शन क्या कह रहे हैं, NO3 negative CO3 2 negative, check करो, अंडरलाइन किया आपने, अच्छा नाइट्रोजन और कार्बन सेम पीरियड में आ रहे हैं और कार्बन पीछे आता नाइट्रोजन आगे आता है, इसका मतलब इन दोनों में टोटल इलेक्ट्रॉन सेम होंगे। आप आइसो स्ट्रक्चरल चेक कर लो, क्योंकि साइड एटम तो ऑक्सीजन तीन लगे ना। स्ट्रक्चर चेक करना है ना, बैलेंस इलेक्ट्रॉन छह हो गए, माइनस छह, zero electron zero lone pair, तीन क्या आ गए सिग्मा, और जीरो क्या आ गया बेटा लोन पेयर। देखो यही लगा रहा हूं बेटा मैं हमेशा। सम आ गया इसका तीन, तीन पर क्या आ गया, क्या चाहिए स्ट्रक्चर चाहिए ना, ट्राइगोनल प्लेनर लिखो ना, ट्राइगोनल प्लेनर, समझ गए बात को, वेरी गुड। अगला देखना जरा, CO3 2 नेगेटिव चेक कर लेते हैं। अंडरलाइन बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने, छह माइनस छह, जीरो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया बेटा, जीरो लोन पेयर, तीन हो गए sigma, zero lone pair, sum तीन, आंसर सेम, मतलब आगरा ही आंसर है आपका, ठीक है। सेकंड में क्या कह रहे थे, SO3 का NO3 नेगेटिव के साथ कॉम्बिनेशन आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो नहीं सकता, इसका भी नहीं हो सकता, ठीक है। यहां पर एक्चुअल में इन्होंने Cl लिख दिया, इसको करेक्ट कर लो, वैसे ही आंसर नहीं है, लेकिन यहां CO3 2 नेगेटिव आएगा, ठीक है। चेक करोगे तो आंसर आपका आगरा है, ठीक है, नोट कर लो इसको, क्लियर है एकदम मामला। अगला, the number of lone pair in XeOF4, ठीक है। अब यहां पर उन्होंने मेंशन नहीं किया है कि किसमें निकालना है, टोटल निकालना है या सेंट्रल पे निकालना है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलोगे तो ऑब्वियसली सेंट्रल पर ही निकालोगे, टोटल निकालते तो ये चार इंटू तीन बारह हो जाता, ठीक है, और ऑक्सीजन पे भी आते दो। तो एक्स, कभी कभी भावनाओं को भी समझना है आपको, है ना, कि क्या पूछना चाह रहा है एग्जामिनर। XeOF4 अंडरलाइन आठ माइनस दो इसकी शेयरिंग, चार इसकी शेयरिंग, आठ माइनस छह, दो इलेक्ट्रॉन का मतलब एक लोन पेयर, बस आंसर बदलापुर। बाकी देखो सारी चीजें निकाल ली तो क्या क्या होगा। हाइब्रिडाइजेशन बता रहा हूं मैं, चार ये थोड़ी देर के लिए वन लिख लेता हूं, one four one sigma four sigma, क्या हो गया बेटा पांच सिग्मा, पांच सिग्मा एक lone pair, square pyramidal shape, ध्यान से सुनते जाना। छह सम आ गया ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, हाइब्रिडाइजेशन sp3d2। देखो इतनी सारी चीजें आप एक ही तरीके से निकाल रहे हो, क्या चाहिए भाई जीवन में तुम्हें, है ना। एक ही चीज सीख ली, इतने सारे सवाल कर लिए, समझ गए। चलो भाई आगे बढ़े।
आगे बढ़ते हैं बेटा, आज का लास्ट क्वेश्चन हम करते हैं। एक्चुअली मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। एक तो आपका मैंने आज क्या क्या सिखा दिया आपको, फजान्स रूल सिखा दिया, ठीक है। सेकंड नंबर पे मैंने आपको हाइब्रिडाइजेशन बताया, उसी से ही मैंने वीएसईपीआर थ्योरी कनेक्ट करके क्वेश्चन करना सिखा दिया, लोन पे निकालना सिखा दिया। ध्यान रखना लोन पे टोटल पूछे या सेंट्रल के पूछे, वो भावना को समझते हुए करना है, है ना। और अब मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा डाइपोल मोमेंट और एमओटी वगैरह और हाइड्रोजन बॉन्डिंग से रिलेटेड चीजें और बॉन्डिंग वगैरह कवर कर लेंगे। लास्ट क्वेश्चन आज का, पॉज करके ट्राई करो, अब तो सीख गए ना, करो ट्राई करो। देखो क्या लिखा है ये सभी जानते हैं, चलो ट्राई करो। अरे कर तो लो एक बार, पॉज करके ट्राई करो, बताना आंसर सही आया कि नहीं। आंसर सही आ गया ना मतलब एग्जाम में बना ले जाओगे। जेई का सवाल है 2010 का। पिरामिडल शेप चाहिए, करें स्टार्ट। चलो भाई शुरू करते हैं कहानी। पिरामिडल शेप, चारों ऑप्शन चेक करेंगे। ए ऑप्शन SO3, ठीक है, आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा, चेक करना। अब मैं आपको पूरा डिटेल में बताता हूं सारी चीजें जो अभी तक हमने सीखी हैं, ठीक है। सेंट्रल एटम को करना है बेटा अंडरलाइन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए 6, माइनस साइड एटम है तुम्हारा ऑक्सीजन, शेयरिंग 2 इलेक्ट्रॉन की करता है लेकिन 3 लगे तो 6 की, 6 माइनस 6 0 इलेक्ट्रॉन मतलब 0 लोन पेयर, 3 डिजिट लिखा है, 3 सिग्मा 0 लोन पेयर, ऐसा सम आ गया आपका 3। अब देखो क्या क्या चीजें बता सकता हूं मैं। SO3 में, SO3 में सेंट्रल एटम पर लोन पेयर कितने हैं, तो ये जो निकालते हो ना माइनस करके, ये होते हैं सेंट्रल एटम पर लोन पेयर। ध्यान से सुनते हैं ना, सारी बातें बताऊंगा आपका, ये मान लो इस सवाल से रिवीजन होने वाला है पूरा। ये जो लोन पेयर लिखे हैं ये सेंट्रल एटम पर होते हैं। मान लो आपसे पूछे SO3 में सेंट्रल एटम पर लोन पेयर बताओ, तो ऐसे फॉलो करना है, 0 लोन पेयर। टोटल अगर पूछते तो एक ऑक्सीजन पे 2 लोन पेयर, 3 डबल कर दो 6। क्लियर? चलो भाई 3 0। शेप पूछते ट्राइगोनल प्लेनर, सम कर दो 3 आया। ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर पूछते ट्राइगोनल प्लेनर 3 पर, हाइब्रिडाइजेशन पूछते 3 पर, हाइब्रिडाइजेशन पूछते sp2। समझ गए बात को? ऐसे करना है आपको। पिरामिडल चाहिए था, 3 0 पे ट्राइगोनल प्लेनर है, ठीक है। क्या पूछा? शेप पूछा है ना, तो यहां से देखना पड़ेगा क्या है, ट्राइगोनल, ट्राइगोनल और क्या है बेटा, प्लेनर, ठीक, क्लियर है। अगला देखना जरा, सेकंड बी वाला BrF3, ध्यान से देखते जाना, BrF3 underline किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन 7। देखो हेलोजन के सेंट्रल एटम में अगर हेलोजन है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन 7 होते हैं, और अगर साइड में है तो 1 होते हैं। फ्लोरीन बेटा कहां है? साइड में है, एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा, 3 इलेक्ट्रॉन कर देगा टोटल का 3 फ्लोरीन है।
सेवन माइनस थ्री कितना होता है? बचपन से चार इलेक्ट्रॉन, क्या बात है, दो लोन पेयर। अब अगर आपसे पूछता सेंट्रल एटम पर लोन पेयर बताओ, तो ये जो लिखते हो ना, ये सेंट्रल एटम पर लोन पेयर होते हैं तुम्हारे, तो दो हो गए सेंट्रल एटम पर, बीआर पर। टोटल पूछते तो एक फ्लोरीन पर तीन लोन पेयर होंगे, तीन फ्लोरीन पर नाइन हो जाएंगे, एक और ऐड कर देना ये वाला सेंट्रल एटम वाला, कितना, एक नहीं दो और ऐड कर देना, सेंट्रल वाले दो और ऐड कर देना, तो तीन इंटू तीन कितना होता है, नाइन प्लस टू इलेवन, क्या बात है। और देखो क्या क्या चीजें हैं, ये तीन डिजिट लिखा है, तीन सिग्मा, दो लोन पेयर, सम क्या हो गया बेटा, पांच। अब थ्री टू पर शेप अगर पूछते क्या लिखते, टी शेप, मैं सारे क्वेश्चन बता रहा हूं आपको, टी शेप लिखते। पांच अगर सम है तो ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर क्या है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, और फाइव पर हाइब्रिडाइजेशन sp3d। Clear सारे क्वेश्चन? और बताता हूं मैं आपको। सी अगला देखो, SiO3 2 नेगेटिव, ठीक, अंडरलाइन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन में कार्बन का बड़ा भाई है, चार होते हैं, नेगेटिव दो लगे हैं, कितने हो गए छह, सिक्स माइनस सिक्स, क्यों, एक ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा तो तीन ऑक्सीजन सिक्स कर लेगा, सिक्स माइनस सिक्स क्या होगा, जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब जीरो लोन पेयर। यहां डिजिट क्या लिखा है, थ्री, तो three sigma zero lone pair, sum क्या आ गया इसका, तीन। अब देखना जरा ध्यान से, three zero trigonal planar shape, sum कर दिया थ्री आया, ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर, हाइब्रिडाइजेशन sp2, सेंट्रल एटम पर लोन पेयर, सेंट्रल एटम पर लोन पेयर कितने हैं, जीरो लोन पेयर। इस तरीके से टोटल आप निकाल ही सकते हो ऑक्सीजन में कितने हैं और बाकी जीरो ऐड कर देना, बता ही दिया मैंने। अगला डी देख लेते हैं, ठीक है, डी वाला OSF2, मैं इसको लिख रहा हूं SOF2 लिख सकता हूं ना ऐसे, क्या दिक्कत है, SOCl2 SOF2 जानते हो आप। सल्फर अंडरलाइन किया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिक्स। अच्छा कई लोगों को ये लग रहा होगा सर ये सेंट्रल एटम कैसे डिसाइड कर रहे हो आप। सेंट्रल एटम कौन सा होता है बेटा, यूजुअली कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला सेंट्रल एटम होता है, मल्टीपल बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी रखने वाला सेंट्रल एटम होता है। हाइड्रोजन कभी सेंट्रल एटम नहीं होते, हाइड्रोजन फ्लोरीन वगैरह सेंट्रल एटम नहीं होते, ध्यान रखना। यूजुअली क्वेश्चन में आप देख के समझ जाओगे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिक्स माइनस, ध्यान से देखना, साइड एटम में दो इलेक्ट्रॉन की इसकी और दो इलेक्ट्रॉन की इसकी शेयरिंग, सिक्स माइनस फोर कितना हो गया, दो इलेक्ट्रॉन का होता है बेटा वन लोन पेयर, एक यहां लिख लो थोड़ी देर के लिए, दो ये हो गए, एक सिग्मा प्लस दो सिग्मा कितने हो गए, तीन सिग्मा। तो आपका केस बना three sigma plus one lone pair, सही है, वन लोन पेयर। और थ्री वन का केस पिरामिडल लिखा है ना, यही तो होता है ट्राइगोनल पिरामिडल, ठीक है। सम कर दो चार, ज्योमेट्री, ज्योमेट्री क्या, ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर, टेट्राहीड्रल होता, शेप पूछा है पिरामिडल है। एक्चुअली होता क्या है ना, लोन पेयर को हम इंक्लूड अगर कर दें तो वो ज्योमेट्री या शेप, ज्योमेट्री या स्ट्रक्चर आ जाता है। लोन पेयर छुपा लो तो क्या आ जाएगा आपका, शेप आ जाएगा, सिंपल सा है। जैसे एक मैं पिरामिडल लिख के बता देता हूं, मान लो पिरामिडल है आपका, तो एन एफ थ्री मैंने ले लिया ऐसा, ठीक है, ये लोन पेयर, ये पिरामिडल हो गया। ज्योमेट्री अगर आपको बतानी है तो लोन पेयर को इंक्लूड करके <coughs> टेट्राहेड्रल बोल दो, सिंपल सा है। समझ गया आपको? तो three sigma one lone pair, इसको मैं हटा ही देता हूं, समझा रहा था मैं आपको। शेप में लोन पेयर काउंट नहीं करते, ज्योमेट्री में लोन पेयर काउंट कर लेते हैं, ऐसा है। हाइब्रिडाइजेशन बोलना बेटा चार पर एसपी थ्री, क्या बात है, वाह, और क्या होता है बस। सेंट्रल एटम पे लोन पेयर एक है, साइड एट और टोटल लोन पेयर निकाल ही सकते हो ऑक्सीजन फ्लोरीन के देख के, सल्फर का एक ऐड कर देना, खत्म। समझ गए बात को? तो जाते आते हम आपसे एक बात बोलना चाहते हैं, जो बात बहुत दिनों से हमारे दिल में थी, हम कहना चाह रहे थे लेकिन कह नहीं पा रहे थे, आज कह देते हैं। थैंक यू सो मच सभी लोगों का, वाह यार, जो यहां पर आए और आपने आज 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 Chemical Bonding में आधी चीजें कवर करी हैं, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल आप जानते हो Chemical Bonding अपने आप में बहुत भंडार है, बहुत बड़ा चैप्टर है, तो ऐसा नहीं कि एक बार में ही सारा करा दिया, आपको क्वेश्चन भी तो कर, करके दिखाना है। मैंने आपके सामने कितने सारे क्वेश्चन लिए प्रीवियस ईयर के, तो जो मैं सिखा रहा हूं मैं ये चाहता हूं कि वो चीज आप सीखो, और जो चीज आप सीखो वो कैसे सीखोगे? मैं लिख देता सिर्फ सिग्मा लोन पेयर सम कर देना, आंसर निकाल लेना ना, पहले मैं करके बताऊंगा, क्यों मेरी ट्रिक है तो मैं करके बताऊंगा पहले, तब जाके आप सीखोगे। भाई हमने भी कहीं और से सीखी है तो हम भी आपको सिखा देंगे, अच्छी ट्रिक है, है ना। तो मेन पॉइंट क्या है, जो चीज मैंने आपको सिखाई है, जिस तरीके से आपको अप्लाई करना सिखाया है, सारे क्वेश्चन मैंने आपको जीते जागते एग्जाम्पल दे दिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर दिए, और क्या चाहिए आपको, है ना। तो यही सब सीख के जाओ, एग्जाम में मजा आ जाएगा। आज हमने क्या क्या सीखा, Fajans rule, hybridisation, VSEPR theory, उससे रिलेटेड सारी चीजें, उसके अराउंड घूमने वाले लोन पेयर निकालना, ये सब हो गया, ज्योमेट्री शेप, ये सारी चीजें निकालनी। नेक्स्ट टर्न पे डाइपोल मोमेंट सिखाऊंगा आपको इसी तरीके से, और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो होती है, ठीक है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग, बॉन्ड एंगल वगैरह भी आपको कवर करवा दूंगा क्वेश्चंस के थ्रू, ठीक। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।